अब देखिए अब यह एक और कुश्चन है और यह कुश्चन है आपके पास चेप्टर 10 से ही है पिछला कुश्चन हमने साइन 255 डिग्री को सॉल्व किया था यह पाई की फाहम में है वो कहता है कॉस 11 पाई अपाउंट 12 यह एक्सराइस का कुश्चन है तो देखिए अगर मैं इसको ब्रेक करता हूँ इस तरह से 6 पाई अपाउंट 12 प्लस 5 पाई अपाउंट 12 यानि उपर वाली वैल्यू सेम रहती है 11 अब मैं अगर इसे मजीद सॉल्व करता हूँ तो देखिए 6 बंजा 6, 6 तूजा 12 तो यह पाई अपाउंट 12 यानि इस तरह स से बन जाएगा कि कॉस यह बनगे आपके पास पाई बाई टू प्लस 5 पाई अपाउंट 12 तो अब देखिए अगर हम जब इस तरह से किसी चीज़ को कनवर्ट कर देते हैं इदर पाई बन फाई पाई बना देते हैं और कॉस है मौजूद है पाई बना देते हैं और प्लस म अब मैं यह फॉर्मूल अप्लाई कर सकता हूं तो इसका मतलब यह हुआ कि हमारे पास यह जो कॉस पाई बै टू प्लस 5 पाई बै टू 5 पाई अपाउंट 12 है तो यह बराबर हो जाएगा इस फॉर्मूली की मदद से यह बराबर हो जाएगा आपके पास माइनस का साइन ब बीटा का मतलब यह जो आपके पास एंगेल आगया फाइफ पाउंट 12 यह आगया तो क्या आप इससे फाइफ पाउंट 12 और अगर मैं इससे ब्रेक कर सकता हूं तो आप 11 12 और 16 12 दीचल पाउंट 12 वन जाना है तो देखिए हैं अगर मैं यहां पर इसको माइनस साइन यह प तो अब देखें यहाँ पर जो आपके पास formula लग सकता है अगर मैं इसे मजीद ब्रेक कर दूँ तो देखें यह अगर मैं इसे करता हूँ यह हो जाएगा भाई 2 1s are 2 2 6 are 12 यह नि पाई बाई 6 यह बन जाएगा 3 1s are 3 और 3 4s are 12 तो यह πाई बाई 4 बन जाएगा यानि इसका मतलब यह हुआ कि यह आपके पास बन गया माइनस sign पाई बाई 6 प्लस पाई बाई 4 यह आपके पास बन गया अब इसके ओपर यह तो यहाँ तो यही चल रहा है कि cos 11 by a pound 12 ठीक है यह बन गया माइनस माइनस sign पाई बाई 6 और प्लस पाई बाई 4 अब आपके पास यह जो sign का formula है ठीक है यह तो देखे माइनस तो अपनी जगा आएगिया अब sign का formula आपको पता है sign alpha cos beta plus cos alpha sin beta यह formula apply कर देंगे ठीक है तो अब हम इधर कर देते हैं कि formula apply कर देते हैं sign alpha pi by 6 हो गया cos beta 4 हो गया अब आपको पता है कि sign के formula में plus है तो plus ही रहेगा अब हो जाएगा cos alpha और sin beta pi by 4 तो देखें अब यह formula बन गया आपके पास ठीक है जब यह formula बन गया आपके पास अब इस formula के अंदर आप क्या करेंगे इन values को रख दीजे आपको पता है कि sign 30 किसके बराबर होता है pi by 6 के बराबर होता है याई pi का मतलब 180 अगर मैं 180 को 6 से डिवाइट करवा देता हूँ तो कितना बन जाएगा यह बन जाएगा 6 3 जा 18 यानि 180 तो 1 अबाउंट 2 इसकी value क्या होती है 1 अबाउंट 2 sign 45 किसके बराबर होता है यानि sign pi by 4 1 अबाउंट 2 cos 30 किसके बराबर तो pi by 6 के बराबर होता है अब देखें अगर मैं इधर रखता हूँ minus sign pi by 6 sign pi by 6 कितना है आपके पास? half है ठीक है फिर sign 45 यानि pi by 4 कितना है ठीक है अब यह cos cos pi by 4 cos pi by 4 है आपके पास 1 upon 1 अबाउंट 2 ठीक है प्लस अब यह cos pi by 6 कितना है आपके पास? cos pi by 6 under root 3 upon 2 और फिर उसके पास sign pi by 4 कितना है आपके पास? sign pi by 4 है 1 upon under root 2 बस अब हम इसे calculator से solve कर लेते हैं ठीक है फिर देखते हैं इसका क्या अंसर आ रहे है अब देखेंगे जब मैंने इसके उपर calculator apply किया सही calculator से इसका अंसर है minus under root 6 plus under root 2 upon 4 यह इसका अंसर है ठीक है? cos 11 pi upon 12 का ठीक है? यह इसका अंसर है तो उमीद करता हूँ कि यह आपकी समझ में आ गया होगा अल्ला आफिस